नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सबका भद राइस अकाडमी में आज का डेटा 14th of माई आज के सेशन में हम लोग 13th as well as 14th माई दोनों के करिंट अफेस न्यूज अनार्स के डिसकर्शन को आपके सामने प्रेजन कर रहा है तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले जो ह यह हसाम का एक बहुत ही प्रमिनेंट फिगर है क्योंकि शी आज फाउट अगेंस्ट विच निए जो इसी लिए शी वेडिमच अन्यूस राइट नौ वाट इस बाइस तक भाउट अब्स अगेंस्ट इस अगेंस्ट ने बहुत फाइंड किया और कहा जाता है शी इस हेल फ इनका एक बहुत प्रतीक माना जता है आसाम में राइट अन यस इनके दिमाईस के साथ-साथ बहुत सारे SAT एस यह क्षज्ड कावर्नेंट आपषीशल स्वेल ने गेडिख बिल्कुल जाता है यह क्षा चुन ऑन य्ज act प्राइट बहुत मिच श्यु बहुत है इसली भी श President of India इनको Padma Shri दे रहा हैं, right? So, Padma Shri से तो नवाजा गया है ये, बढ़ साती साथ, आपको अगर पता होना चाहिए, इनको नॉमिनेर्ड भी किया गया था, NoBal Peace Prize के लिए, भखले, इनको NoBal Peace Prize मिला नहीं, but, Nominations तो हथा न, तो देखो यह अपने आप में लेकिन बहुत important term है next prelims में यह बहुत ही जादा important है आही सकता है आपको right है ना so इन्होंने एक mission बिरुबाला भी launch किया था जिसका main aim था असाम में witch hunting के खिलाफ एक campaign लड़ा जा सके और इनहीं का efforts था जिसके करण असाम में आया था असाम witch hunting act of 2015 so yes इनके life कहा जा रहा है undoubtedly millions of people millions of youngsters and citizens of Assam and India के लिए एक season light that कैसे हम लोग को society में रहना चाहिए और कैसे you know social issues जो के negatively impact करते है उसके खिलाफ हमें एक साथ लड़ना चाहिए next welcome move आज के news article में एक article था जहां पर लिखावा था Assam State Department of Water Resorts जो है वो दिब्रुगर में spurs का construction कर रही है किस fund के किस scheme के अंडर नीदा scheme नीदा स्टैंस फॉर नाबार्थ infrastructure development scheme assistant तो इस scheme के अंडर पैसे दिये जा रहा है जिसके अंडर दिब्रुगर में spurs का construction किया रहा है क्यों जिससे flood और soil erosion के intensity को घटाया जा सके तो सबसे पहले तो हम लोग discuss करेंगे spurs होता क्या है उसके बाद आप समझोगे कैसे spurs का construction करने से दिब्रुगर में जो floods and soil erosion से negative impact हो रहा है उसको घटाया जा सके तो चलो देखते हैं देखो यह जो देख रहा हूँ प्रिपट को रोकने से क्या होगा देख देखो पहले अगर यह spiral होता तो क्या करता यह जो इस बैंक को iso the karta rata karta rata but its parts के बनने के बाद जो है न क्या होता नदी जो है directly दर से इदर के चले जाती भीचबीत से रईट तो इसलिए क्या होता है यह जो वालकाiera vision होता था सी बैंक जिसको हम लोग बोलता है इसका और इरोजन नहीं होता है ठीक है और इसी का construction किया जा रहा है दिब्रूगर में जिससे क्या flood और erosion के intensity को हमें रोका जा सके तो किस scheme के अंडर पैसे मिल रहा है यसनीदा scheme stands for नबार्द infrastructure development assistance scheme state department of water resource जो है वो initiate कर रही है construction दिब्रूगर में spurs का under this नबार infrastructure development assistance scheme और इसका main purpose किया है इसका purpose है to protect the town from flood and erosion ठीक है तो importance किया है spur construction का जैसे कि मैंने पहली बोला that these spurs are what these are permanent structures तो इससे फाइदा ये होगा that reverse का course को तो redirect करता है क्योंकि पहले reverse का course क्या कर रहा था इसके walls को hit कर रहा था जिसके कारण जो है river के banks जो है erode हो रहे थी but अभी ये जो river है directly in walls को hit नहीं कर रहा है ठीक है जिससे क्या वो erode भी नहीं होगी है ना और undoubtedly अगर आसाम देख लिजेगा yes flood और erosion undoubtedly बाड़ा मेना वाला थ्रेट है perennial थ्रेट है जिसको long term consequences भी हो सकते हैं इसी लिए ये चीज बनाया गया इस article में discuss किया गया था एक बहुत important aspect इसको हम लोग बोलते हैं नहरू intervention historical अगर context देख लिजेगा 70 साल पहले नहरू जी की supervision में large stones और wooden spurs का construction किया गया था दिब्रुगर में जिससे erosion से बचा जा सके और इसके लिए नहरू जी ने make sure किया था that central government या फिर a straight government से जितने भी resources को mobilize करना हो में realize किया जाए but but post independence का कहा जाता है that this is one of the most largest anti-erosion mechanism और इसमें efforts भी लगाए गया थे जो कि involve करता है procurement of stones and salt tree logs है ना जिससे क्या effective barrier create किया जा सके against erosion but उसके बाद क्या होगा उसके बाद कहीं ना कहीं इस जो erosion है इसको priority बहुत कम दिया जाने लगा यहां पर funding बहुत कमाने लगी तो वही बोला जा रहा है erosion control जो है वो और अभी successive government के priority list में नहीं रहा और देखा गया है that erosion control initiatives के लिए funds चाहिए but वो fund भी लाग कर रहा है in fact बोला तो यह जाता है that state का 7% जो land mass है ना that has been lost due to erosion and yet it has not received adequate attention from the central government 7% can you imagine this यह बह गया है already ब्रमपुत्र ने 7% जो land mass state के land mass उसको बहा दिया है oceans में right so सवाल होता है reorienting flood control initiative so हमें क्या क्या करना पड़ेगा वही बोला जा रहा है that हमें फिर से reorient करना पड़ेगा जो पहले नेरूवियन एरा के समय जो यह इतना aggressively इसके उपर काम किया जा रहा है फिर से उस aggressiveness के तहट हमको काम करना पड़ेगा long term solutions हमें खोजनी पड़ेगी है infection वैसे तो देख लिजेगा humans में यह rare है but still हम लोग को pandemic COVID-19 pandemic से यह सब चीजे सीख कर अभी से steps लेना चाहिए Swine flu यह क्या है एक respiratory disease है जो क्या एक virus that is type A influenza virus के द्वारा बनाया जाता है और ज्यादा तर यह pigs में ही देखने को मिलता है Pigs में basically एक virus exist करती है H1N1 virus भी हो सकती है या फिर H1N2 या फिर H3N2 virus तो यह basically sustrains है Swine flu के now इंसान में अगर Swine flu देख लिजेगा तो वैसे तो Swine flu अगर देख लिजेगा जादा है primarily pigs को ही infect करता है बट जी हां rare human infection भी हो सकता है जो क्या आसाम में हम लोग को report भी इसका मिल रहा है और इसके कारण हेलाकांडी district काछा district में Swine flu related deaths भी हमें देखने को मिला है तो undoubtedly अभी administration को काफी जादा active हो जाना पड़ेगा और वही बोला जारा है variant flu virus and risk बोला जारा है when a virus that typically spread among pigs infect human it is termed as variant flu virus जी हां ये भी अपने आप में देखो एक्की टम मिल गया आपको that कोई भी virus जो क्या pigs may infect होता है but वो अगर infect करता है human को तो उसको हम लोग variant flu virus बोलते है और लोग जो है at higher risk of developing serious variant flu complications और इन में कौन-कौन से लोग ज्यादा वलनरबल है वो है children under five years है वेज है ना वैसे individual जो क्या बूरे बुजर्ग है that is 65 years है अबव वाले लोग pregnant women और जिनके already तबियत खराब है already chronic health conditions है yes they are also in danger of this तो इसकी transmission और symptoms कैसे होती है तो देखो यह human infection जो होता है na of swine flu virus यह occur करता है through direct contact with infected pigs कैसे pigs जब भी cough sneeze करता है और अगर human सामने है right to human को impact कर सकता है जिसके कारण humans में भी flu fever tiredness sore throat coughing running nose यह सब चीजे हो सकती है तो सवाल होता है इसका prevention and precautions क्या है भाई चलो discuss करता है देखो precaution में क्या है ना जैसे यह इसका पहले तो देखते है spread होता कैसे देखो spread जो होता है ना person से person वह जैसे say for example person A को हो गया person A के सामने आप हो अब यह person क्या करेगा अगर छीकेगा जैसे COVID-19 में नहीं होता तो वैसे तो वैसे आपको हो सकता है इसलिए precaution में हम लोग क्या कर सकता है मास्क पहन सकता है frequently hand washing कर सकता है avoid कर सकता है contact with any sick pigs या फिर vaccination हम लोग provide कर सकता है against seasonal flu right next again Assam Tribune का article है यहाँ हम लोग बात करेंगे इंडिया का technological odyssey यह कल के article में था और मुझे लगा बहुत important है क्यों क्योंकि देखो कभी भी अगर technological fund में कोई भी question आ रहा है तो यस इससे आप directly points उठा के लिख सकते हो जैसे बोला जा रहा है इंडिया का जो journey है from traditional economy traditional मतलब क्या हम लोग पहले क्या agriculture economy थे but अभी क्या है हम लोग दुनिया का digital powerhouse है तो यह एक कहीना के दुनिया भर के लिए एक testament है एक proof है that yes India is resilient India is adaptable और India has the top-notch quality of entrepreneurial spirit historical अगर foundations की बात करें of Indian technology yes contributions कहीना कहीन हम लोग को देखने को मिल रहा है mathematics, astronomy as well as medicines में right और contemporary अगर times में देख लीजेगा yes economic reforms हमें देखने को मिल रहा है globalization हम को देखने को मिल रहा है तो यह क्या हो रहा है that पहले तो हम लोग mathematics, astronomy, medicines इन समय आगे थे पट अभी के समय में जब से economic reform आया globalization आया तब से देखने को मिल रहा है that चीजे बिलकुल बदल रही है अगर देख लो जो successive governments में हम लोग ने five year plans देखा था अभी नीती आया हो गाया है right तो कहीं न कहीं emphasis पहले से ही था scientific research में in fact हमारे देश में inception हुआ बड़े-बड़े colleges जैसे IIT का technological institute of fundamental research का atomic energy commissions का space exploration में देख लीजेगा हम लोग कितने हागे 1975 में हम लोगो ने आया बट को launch किया गया था तब तो जास इंट्री हुआ था बट अभी इस रो ने फाइनरी 2013 में हम लोगो ने Mars Orbital Mission पहले attempt में successful landing in Mars तो सोच रो can you imagine this is huge राइट वैसे इस साइंटिफिक milestones की बात करें यस genetic science में हम लोग कितना आगे निकल गया है जिसमें DNA fingerprinting you know क्या क्या नहीं हो रहा है mobile revolution की अगर बात करें जैसे 4G services का launch हुआ है तब से दुनिया का one of the hub बन गया है इंडिया जहां पर smartphone smartphone manufacture होती है वैसी IT sectors की अगर बात करें yes emergence as global IT service destination in the year 1990s जी है in 1990s के बाद से इंडिया एक global IT services है क्योंकि हम लोग दुनिया को अपने IT services दे रहे है अपने KPO services दे रहे processing outsourcing दे रहे है तो क्या क्या नहीं दे रहे है भाई liberalization policy ने कहीं अगहीं attract किया है foreign investment को और हमें देखने को मिल रहे है हमारे देश में ही indigenous tech giants भी आ रहे है रहे है इंपक्त बैंगलोर क्या बोला जाता है Silicon Valley of India Silicon Valley of course है USM right but India का Silicon Valley India का एक ऐसा region जहां पे which is a hub of you know technology yes that is Bangalore digital inclusion में क्या क्या है yes कहीं ना कहीं e-commerce के sector में हम लोगो ने ग्रोगिया digital payments online services देख लिजए हर sector में हम लोगो ने ग्रोगिया UPI का रोल देख लिजए digital wallet का रोल देख लिजए क्या पहले UPI था अभी देखो आप एक vendor को भी पैसे दे रहो तो UPI में देते हैं लोग तो यह सब क्या है these are changes that we are observing अधार system अगर देख लिजएगा इसने एक catalyst के तरह काम किया in service delivery जिससे क्या इंडिया में जो digital transition है और भी fast track हो गया है कोई भी government service कोई भी subsidies देख लिजएगा yes everything is linked to अधार जिससे processes streamlined हुई है efficiency enhanced होई है transparency और साथी साथ accountability भी बड़ा है और इसी के साथ इनी चपचीजों के बाद हम लोग देखने को मिल रहा है that हर sector of technological fund में yes India आगे बढ़ रहा है इंडिया का effort अगर देख लिजएगा artificial intelligence, blockchain और internet of things में yes आगे तो है but साथी साथ government initiative जैसे national artificial intelligence strategy, digital India mission में देख लिजएगा कितना आगे निकल गया है 5G technology और भारत net project की अगर बात करें yes कहीं न कहीं potential तो है 5G technology का that हा transform कर सकता connectivity और industries को जो क्या भी दीरे दीरे हो भी रहा है यही तो भारत net का aim किया था उसका aim था that हमारे देश में जो urban और rural divide exist कर रहा है इस urban rural divide को fill up करना और वही तो चीज बोला जा रहा है that 5G technology भारत net यह सब भी तो यही चीज को bridge कर रही है तो sustainable development renewable energy में हम लोगों ने क्या क्या है yes आप देख लीजिए electric vehicle कितना adopt हो रहा है कुछ दिन पहले ही you know Guati देख लीजेगा growing green color का bus चल रहा है है ना तो renewable energy का तो adoption करी रहा है पर साथी साथ ensure किया जा रहा है that solar wind or different other renewable energy sectors में investment जारी रहना चाहिए technological innovations अगर आसाम में बात करें yes आसाम में भी policies जैसे आसाम startup policy यह क्या ensure करती है entrepreneurship को right establishment of semiconductor manufacturing plant in northeast what is this यह तो kind of यही दिख रहा है ना इंडिया के साथ साथ northeast जो के बहुत पीछा था पहले अभी northeast भी हम भी किसी से कम नहीं है ना तो वही है जैसे बोला जाता है ना मेरी मारी बेटी छोडों से कम है के तो वैसे हमारा northeast different other states से कम है के वही चीज हो गया है ठीक है so transition from traditional economy to digital powerhouse undoubtedly यही इस आर्टिकल का थीम था that कैसे इंडिया जो traditional economy जैसे normal जाधातर agriculture और manufacturing में डिपेंड था अभी क्या है agriculture तो है ही वो तो बरी रहा है बर साथ ही जात मैनुफाक्टरिंग में भी हम लोग को ग्रोथ देखने को मिल रहा है make in India initiative के बाद और खेर अगर service sector की बात करें तो mashallah उसमें तो कितना ही हम लोग आगे बार रहा है so these are the things that we have got from this article next हम लोग बात करेंगे एक again important article में इसके बात में यह है बेहाली reserve forest के बारे में और बोला जा रहा है that अरुनाचर प्रदेश से जो है इस बेहाली reserve forest के biodiversity धीरे धीरे खतम हो रहा है right और सवाल होता है बेहाली reserve forest कहां है क्या यह आसाम में तो जी हाँ इसका सही आंसर है यह है असाम में तो सवाल होता है अरुनाचल से लोग कैसे इस region को इंक्रोच कर रहा है देखो पहले इसका location दिखाता हूँ this is India is that clear इंडिया में जो यह red देख रहा है न what is this आसाम ठीक है यह अब से देखो यह जो green पैस देख रहा है न what is this this is that Behali reserve forest यह बिश्वनात district में यह यह देखो बिश्वनात राइट और इसका can you see that यह वाला can you see this right इस ही का देखो जो magnified version है वो यह है मतलब इसके उपर क्या है अरुनाचल प्रदेश और इसके नीचे क्या है असाम right अब देखो यहां पर क्या हो रहा है आपको पता है असाम और अरुनाचल प्रदेश के पिछ में कुछ कुछ border disputes है न तो अभी क्या हो रहा है यहां के लोग क्या कर रहा है इस region में इंक्रोच करना चाहता है समझो और यहां पर बेहाली रिजर्फ फॉरेस्ट है और तो नुकसान किसको पहुंच रहा है बेहाली रिजर्फ फॉरेस्ट को बेहाली रिजर्फ फॉरेस्ट इसको वैसे बूला तो ज़रूर गया था इसको हम लोग अपग्रेट करेंगे to wildlife century क् इसके प्रोटेक्शन मेकानिजम काफी ज़्यादा इनांस हो जाएगी वैसे प्रिम्र में नोटिफिकेशन लाया भी गया था बट अभी तक कोई है सच प्रोग्रेस इसमें नहीं देखने को मिल रहा है और बाउंडरी डिमार्केशन भी अगर देख लीजेगा साल से वहाँ पर हमें जो भी जितने भी सारे बाईवरस्टी इसक्षित कर रहे ना उसको लॉज देखने को मिल रहा है और ये बाईव इन फाक्त क्लीरी बोला गाया बेहाली रिजर फॉरेस्ट है श्रिंक फॉर्टी स्क्वार किलोमेटर तो 80 स्क्वार किलोमेटर और इसका में इनक्रोच्मेंट में रीजन है इल्लीगल लॉगिंग राइट सो वही बोला जा रहा है था कंशरवेशन एंफर्ट्स क्या क्या किया जाना चाहिए देखो बोला जा रहा है लोकल कंशरवेशन इस जो है ये विटनेस कर रहा है नियूमरेस इंस्टेंस और ट्री फेलिंग बाई इनक्रोचर अब लोकल जो लोग है अब दो को से फर एक्जांपल आप कंशरवेशन इस तो रहा है आप मैक्सिम पूलिस को फोल करोगे तब तक ये लोग भाग भी जाएंगे है ना सो इनडिक्वेट मैन पावर और लॉजिस्टिक कही ना कही इस रीजन में है मतलब लोग और भी जादा पुलिस फोर्स यहाँ पे चाहिए जिससे क्या ये लोग चीजों को रेगुलेट कर सके इसके करन क्या होता है कंशरवेशन एंफर्ट में हमें रोक देखने को मिल रहा है बोला जारा अरजन नीड है फॉर दर ट्रेंड आम्ड गार्ड और अडिशनल क हाइड जो है दीलर रख वाली कर सके इस रीजन का तभी हम लोग मेक्शूर कर सकते है यहां कì जो बाट ओरीवर्स ट्रेट है उसको हम लोग रेड्यूस कर सकते है तो बाट यहन तो ट्री के स्पेशीज, प्लांट के स्पेशीज, या फिर अनिमल के स्पेशीज, उसमें भी अगर ले अगर देख लिए गार अफ्लि अरॉण नेटिव प्लांट स्पेशीज की अगर बात करें, 308 नेटिव प्लांट स्पेशीज हैं ist terribly और बहुत बहुत आसा ऐसे जो के हैं एंडेमिक रहेके मतलब सिर्फ और सिर्फ वहीं पर मिलता आपको कहीं पर नहीं पर नहीं मिलता है तो डाउट एक जहां पर भी एंडेमि siitä जहां होती है वही आप लोगों ने चाहिद यह इन्वरिमेन एकलोजी में भी परहूगा जहां पर भी इंडिमिसिटी जाधा होती है, वहां के बाइवर्सिटी बहुत रिच होती है, तो चलो, यह तो होगा फ्लोरल quality, about faunal quality, उसमें भी देखलो के मैमल्स, जिसमें elephant, tiger, leopard, or different other primate species भी आपको देखने को मिल रहे हैं, diverse, avian, reptilian, and insect species आपको इस रिजन में देखने को मिल रहे हैं, तो वही बोला जाना है, एक urgent intervention हमें करना परेगा, है न, which is the need of the art, and this urgent intervention से क्या होगा, that हम लोग safe guard कर सकते हैं, Assam के biodiversity को, और, of course, Assam का biodiversity सेब होगा, तो future में potential जो हम लोग बोल रहे हैं, that, you know, wildlife tourism को promote किया जा सकते हैं, तो वो automatically promotion भी होगा, right, so this was all about the discussion that we had for this very session, आशा करता हूँ that आपको इन articles से एक important light मिला होगा, as to what are the issues that are being going on Assam per se, right, so this was all about the discussion that we had, मिलते हैं, next session में, till then, bye-bye, take care.